नमस्ते फ्रेंड्स, मेरा नाम डॉक्टर गनेश इंगोले, मैं साइकारिस, डिएडिक्शन और सेक्शुल डिसॉर्डर स्पेशलिस्ट हूँ आज के वीडियो में मैं आपके साथ एक नया पंसेट शेयर करने वाला हूँ आपने देखा होगा कि जो लोग health conscious होते हैं या जिनको अपने health के बारे में फिक्र होती है वो annual physical check-up करवाते हैं जिसमें वो अपना blood test, routine investigation करवाते हैं body का functioning check करते है, BP check करते है, blood sugar level check करते है या फिर और भी कोई problem है क्या उसको check करते हैं ताकि पता चल सके कि कोई physical problem अगर आपको develop हो रहा है जैसे heart disease है, diabetes है या stroke हो रहा है तो उसको पहले से ही पता कर सके ताकि जल्दी से जल्दी treatment शुरू हो जाए और आपको ये बिमारी ना हो या आप उससे बच सके लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि annual mental health check-up क्यों नहीं होता या annual mental health check-up कोई follow क्यों नहीं करता देखिए annual mental health check-up करना बहुत ज़्यादा जरूरी चीज़ है लेकिन ये पुरी दुनिया में कही follow नहीं होता यहा तक कि medical literature में भी इसका कही mention नहीं है कि अगर कोई patient आता है तो उसका annually कैसे mental health check-up करना है या उसको कैसे assess करना है तो ये नया concept में आप लोगों के साथ discuss करना चाता हूँ इसका importance क्या है ये क्यों करना जरूरी है यहाँ तक कि annual physical check-up से भी mental health check-up क्यों ज़्यादा जरूरी है ये मैं आपको समझाऊंगा देखे जैसे कि हम important diseases की बात करते है lifestyle diseases की जैसे hypertension, diabetes या फिर stroke इनकी main वज़े क्या होती है lifestyle में changes और इसका main factor क्या होता है जो lifestyle में changes होते है उससे stress बढ़ता है stress बढ़ने की वज़े से ये lifestyle diseases होते है किसी को stress हो रहा है तो वो stress ऐसे तो नहीं है कि एक साल का या एक-दो मैने के stress से hypertension हो जाएगा या diabetes हो जाएगा इसके लिए लंबा period चाहिए होता है तो आपने देखा होगा कि hypertension, diabetes होता है ये generally 30 में शुरू होता है यानि कि 35 years above 40 years के से hypertension वगेरा ये diseases शुरू हो जाते है लेकिन जो mental illnesses होते है जिसकी वज़े से ये physical illnesses होते है वो काफी सालों से पहले से ही शुरू हो जाते है यानि कि इन में जो gap period होता है लगबग 20 साल का होता है anxiety या depression जैसे जो mental illnesses होते है ये around 18 years की age में शुरू हो जाते है generally जब हम 18 साल के होते है तब हमारी एक personality develop हो चुकी होती है किसी की personality में anxious trait हो सकते है या किसी की में depressive traits हो सकते है ये अलग-अलग traits अलग-अलग type के illnesses को बढ़ावा देते है तो जब ये traits हमारे अंदर होते है तो उसके साथ ही जब बाहर के external factors आते हैं जो stress को बढ़ावा देते हैं चेंज कर देता है जिसकी वज़े से BP बढ़ता है arteries में claws बढ़ता है जिसकी वज़े से stroke हो सकता है blood sugar level imbalance हो जाता है क्योंकि शेरिर में cortisol hormones constantly secret होते रहता है उसकी वज़े से stress level है काफी ज़ादा बढ़ जाता है जब भी कोई 18 साल की वेक्ति होती है उसको बाहरी stress का सामना करना पड़ता है तो उसके अंदर ये changes शुरू हो जाते है पहले emotional changes होते हैं जिसकी वज़े से mental illnesses धिरे धिरे develop होते है तो ज़रूरी नहीं कि mental illnesses मतलब बहुत ज़ादा gross रूप में जो बाहर से पता चल सके ऐसे हो सबसे पहले तो ये समझने की ज़रूरत है कि mental illnesses कितने common है around 25% of the population किसी एक समय में mental illnesses से ग्रस्त होती है यानि कि अगर आप 4 वेक्ति हैं तो 4 में से 1 वेक्ति mental illness से ग्रस्त हो सकता है जो कि हमें बाहर देखने से पता नहीं चलता क्योंकि ये अंदूरनी illnesses होते है जो कि हमारी सोच के साथ जूड़े हुए होते तो अगर आप anxious है, depressed है तो ज़रूरी नहीं कि आपके सामने वाले वेक्ति को ये चीज़ के बारे में पता चले हो सकता है कि ये आप अंदर ही अंदर जेल रहे हो तो उसकी वज़े से stress level continuously बढ़ते रहता है, उसकी वज़े से physical illnesses धिरे-धिरे develop हो चाते है तो जब भी कोई वेक्ति 18 साल की होती है तो उसने annual mental health check-up शुरू कर देना चाहिए जिसमें आप अपने psychiatrist के पास जा सकते है और उनके अपने जो भी problem है जरूरी नहीं कि आपको कोई problem हो ही या फिर आप कोई परेशानी से ग्रस्त है आप सिर्फ simply psychiatrist के पास जाएंगे उनके साथ अपने जो भी schedule है आप जो भी पढ़ाई कर रहे है जो भी काम कर रहे है उसमें आपको क्या परेशानी आ रहे है आप किस वज़े से promote नहीं हो पा रहे है या आपकी पढ़ाई में क्या आडचनी आ रही है या परस्नल रिलेशन में क्या problem आ रही है ये सारी चीज़े आप अपने psychiatrist से discuss कर सकते हैं तो जब आप psychiatrist से बात करेंगे अपने कोई problem के बारे में discuss करेंगे तो धीरे-धीरे psychiatrist assess कर सकता है कि आपको कोई mental problem हो रहा है या शुरुवाती stages में है तो अगर कोई आपको mental problem हो रहा है तो उसका treatment स्टार्ड किया जा सकता है मेभी आपको treatment के रूप में दवाई शुरू कर दी जा सकते है या फिर psychotherapy शुरू कर दी जा सकते है तो आपको दवाई की ज़रूरत नहीं पड़ेगी सिर्फ psychotherapy से काम चल सकता है जिसमें relaxation exercises हो सकता है CVT हो सकता है sleep hygiene के बारे में आपको बताया जा सकता है या आपकी lifestyle में क्या changes करने चाहिए आपको exercise की कितनी ज़रूरत है इसके बारे में भी आपको सिखाया जा सकता है जिसकी वज़े से आपको mental stress जो ही वो कम हो जाएगा जैसे जैसे आपका mental stress कम हो जाएगा तो आपके chances है कि mental illnesses नहीं develop होंगे और जिसकी वज़े से जो physical illnesses होते है वो नहीं होंगे इसको मैं एक और चीस के जरी आपको समझाना चाहूँगा कि जब भी कोई आपको physical illnesses होता है वो lifelong होता है जैसे hypertension हो गया, diabetes हो गया, यह lifelong होता है इसकी exact cure नहीं होते है सिर्क medicine देखे इसको दबाया जाता है यानि कि अगर hypertension है तो medicine के वज़े से आपका hypertension कम रहेगा diabetes की दवाई देखे आपका sugar level कम किया जा सकता है इसका treatment नहीं होता है तो जिस बिमारी का treatment नहीं है उसको prevent किया जा सकता है तो इसको prevent करने का अगरी जो commonly जो technique यूज़ करी जाती है वो है physical examination, annual physical examination लेकिन यह भी foolproof नहीं है क्योंकि already mental illness आपको 20 साल से पहले से हो चुके होते है जो stress level आपको 20 साल से जहला जा रहा है उसको आप prevent करी नहीं सकते तो इसको prevent करने का simple जरिया है कि आपने अपना annual mental health check-up करना चाहिए आप psychiatrist के पास जाके अपना थरोली check-up करेंगे इसकी वज़े से stress level कम होगा और future में आपको physical illnesses नहीं होंगे अगर आप इस बात को समझें कि आपकी जो पूरी life है एक साल में सिर्फ एक psychiatrist की visit से change हो सकती है तो यह definitely worth it है में भी आपके psychiatrist आपको कुछ fees charge करेंगे इतना होगा मेरा कितना time waste होगा मैं अपने career में progress नहीं कर पाऊँगा तो इन सारी चीजों को अगर आप एक visit से compare करके देखेंगे तो आपको यह काफी ज़्यादा beneficial रहेगा health के aspect में भी monetary aspects में भी तो मैं आशा करता हूँ कि इस वीडियो के जरीए मैंने आपको annual mental health check-up का importance समझाने की कोशिश करिए तो अगर आपको वीडियो informative लगा तो definitely इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ share कीजे ताकि लोगों में psychiatry के बारे में awareness develop हो और मैं यह जो नया concept इंट्रोडूस करना चाहता हूँ इसको ज़्यादा से ज़्यादा publicity मिले और लोगों का भला हो Thank you